अरे हाउना तू क्यों करेगी तेरे बाप के घर में तेरे बाप के घर में तो तेरे आगे पीछे चार-चार पाथ-पाशनों कर लगे रहते थे तेरे को खाना खिलाने के लिए पंखा उड़ाने के लिए तेरे को जूला-जूल काटन का फूल बड़ी भाई की गोदी में बे कबूतर मरे गुलेल से कद बाज नहीं मरते कबूतर मरे गुलेल से कद बाज नहीं मरते कबूतर मरे गुलेल से कद बाज नहीं मरते ले चल बड़ा हुई हुई हाँ देखना तो बैल आरे मैं मारू चल के दातारी वो नान बाई तैला जो मोरी सी दोरी वो मैं मारू चल के दातारी वो नान बाई तैला जो मोरी सी दोरी वो मारू चल के दातारी वो नान बाई तैला जो मोरी सी दोरी वो बाई मोरी धाम दुसर खासे गट गट बाद बाई मोरी धाम दुसर खासे गट गट बाद बाबू मोरो टी टिंग काटिंग बाबू ला बाई गई बीमारी वो मैं मारू चल के दातारी वो नान बाई तैला बे मोरी सी दोरी वो मैं मारू चल के दातारी वो नान बाई तैला जो मोरी सी दोरी वो घर लके आवा से सी दोरी भाई या आवा से रोटी ना बाद बाप मोरो पी वो इस भरबाद बाई बाप मोरो पी वो इस भरपाद रे मैं मारू चल के दातारी वो नान बाई तैला बे मोरी सी दोरी वो मैं मारू चल के दातारी रे नाने बाई तेला बे मोरी सी दोरी रे बाई को मोरी परी निखी से साना से मोला रुआब बाई को मोरी परी निखी से साना से मोला रुआब बाईयों को पटवारी से ना कसो बाईयों को पटवारी से ना पुलिस मस है उको बाप रे मैं मारू चार के दातारी रे नन बाई तैला बे मोरी सी दोरी रे मैं मारू चार के दातारी रे नन बाई तैला बे मोरी सी दोरी रे मैं मारू चल के दातारी वो नान बाई तेला बे मोरी सी दोरी रे मैं मारू चल के दातारी वो नान बाई तेला बे मोरी सी दोरी रे आजी सुनते हो क्या ए डुगू के पापा ये लेओ ना आगई हमारे हां की कलेक्टार कपसे खाना ले करके आ रही है अब जा करके पहुंचिये माता माई अरे खाना ले करके आ गई हूँ खाना खालो स्रीमान जी गाली मत दो मेरे को अरे हां हां आ रहा हूँ मेडम जी आ रहा हूँ ऐसा लगता है कि बहुत बड़ा पहार गंडला करके आई है और अभी इसको बहुत बड़े दोरे में जाना होगा आ तो रहा हूँ अरे बात वैसी नहीं है एक तो एक ये तुम्हारा टिपिन डबा इतना भारी है कि पूछो ही मत उपर से इसका एक डबा फूटा हुआ है पूरी डाल मेरे बालों के उपर आ गई मेरे पुड़े बाल खराब हो गए यार अरे बापरी मेरे बाल खराब हो गए अरे रहने दो मेरे जी रहने दो चल्ली से उतार दो मेरा टिपिन डबा और आप घर चले जाओ अरे गलती हो गई मुझसे तो बहुत बड़ी जो आप से मेने सिधोरी मंगवा लिया माप करना मेरे बाप करना हाँ हाँ पता है मुझे कि तुम क्या बोलना चाह रहे हो ताने मानना तो बहुत अच्छा आता है तुमको ताने मानना तो कोई तुमसे सीखे तुमसे लो अब बखवाज बन करो और चुपचाप खाना खालो इसमें गलत क्या बोला मैने सही तो बोल रहा हूँ अरे वैसे सबजी किस चीज़की लेकर आई हूँ आलु गोवी की सबजी लेकर आई हूँ और दाल लेकर आई हूँ अरे वाई ये तो बहुत अच्छा किया तुमने ये लो खालो अरे बाप रे साला पता नहीं मुझे क्यों एक बात हजम नहीं हो रही है बिल्कुल भी सच सच बताना तुमसे एक बात पूछ रहा हूँ मैं वैसे आज ये इतना अच्छा अच्छा खाना किस खुसी में बना है और इसे बनाया किसने है अरे कोन बनायेगा मैंने बनाई हूँ क्यों खाना अच्छा नहीं है क्ये वैसी बात नहीं है खाना बहुत अच्छा दिख रहा है दिखने में इसलिए तो पूछ रहूं की बनाया किसने है क्योंकि तुम से तो ऐसे खाने की उम्मीद तो मैंने कभी जिनगी में नहीं किया था क्योंकि हर दिंगा तो तुम्हेरा मुझे पता है कभी कच्छा खाना मिलता है मुझे तो कभी पका मिलता है तुम्हारी माने बनाया खाना कौन बनाएगा तुमको तो पता है ना कि मुझे किचन में घुसना बिल्कुल भी पसंद नहीं है जब तुम खेत आ रहे थे तब मम्मी जी और पापा जी घर में लोटे थे उन लोग कहीं से आ रहे थे इसलिए यह खाना उनके लिए बनवाया है मैंने मेरे मम्मी पापा तुमारे घर से भूके जाते क्या अच्छा तभी मैं सोचू कि बिन मोसम बरसाथ कैसे हो गई मतलब यह खाना उन फुकर्चन लोगों के लिए बना था और इधा धोवन पासन का खाना इदा मेरे लिए करो हाँ अरे क्यों नहीं करूंगा क्यों नहीं करूंगा साले फुकर्चन लोगों के घर जाता हूं तो जब देखो तब भटा बाद भाद के अलावा कभी दूसरी सब्दी खेलाएंगा तरे माबाप ने अरे एकाद बार तो कही देते हैं कि चलो कही दिन में जवाई आया है तो चलो एकाद बार मुर्गा के एकाद बार मचली खावा के भेज़ दे करके दूसरे के घर में आएंगे तो बड़ा चिकना चिकना खाके जाएंगे और अपने घर में भटा भाद भटा भाद अच्छा तो हमेशा मेरे माबाब तुमको मुर्गा मचली मुर्गा मचली खिलाते रहेंगे क्यों अगर से हर बार मुर्गा मचली खिलाए तो बहुत अच्छा और अगर से दूसरी सब्जी खिला दिये, तो नहीं ऐसा खिलाते हैं, नहीं वैसा खिलाते हैं, अरे तुम तो ऐसे इंसान हो कि खाने पीने के बाद भी बैमान हो जाओ, ऐसे इंसान हो तुम, अरे तुमारी बहन तरप का दावान भी तो तुमारे घर में आता है न, क्या हर लेकिन तेरा बाप तो बहुत बड़ा लगपती है ना बहुत बड़ा क्लेक्टर है ना इसा बड़ी जारता है जब बड़ी जारते हैं तो फिर बड़ा खर्चा भी करवाना चाहिए ना जवाइगिन के लिए अरे क्यों खर्चा करेगा मेरा बाप उसके खाने पीने वाले नहीं है क्या क्या पूरी दौलत तुम्हें तो बात ही करना बेकार है तुमको खाना खाना है तो खाओ ने तो भार में जाओ जा रही हूँ मैं घर और हाँ, मुझे बार बार फोन करके बुलाना मत, कि खाना ले करके आ, कि कई पानी का डब्बा ले करके आ, तुमको काम करना है करो खेत में ने तो भाल में डालो, मुझे बार बार परिसान मत करना फोन करके अच्छा घर चली पठलान और इदा खेत में बनिहार इनके साथ परा को लगाएगा तेरा बाप बेज़ेगा इदा खेत में बनिहार आरदस्थोल कि जाओ मेरी बेटी के बदले का परा लगाना करके अरे मेरा बाप क्यों भेजेगा बनिहार, तुम्हारा बाप लगवाएगा पड़ा, कोई मैं तुम्हारे बाप की नोकर थोडी ना हूँ, जो या तुम्हारे खेद में पड़ा लगाऊँगी मैं, मुझे नहीं आता है, यह सब पड़ा वरा लगाते, मैंने कभी अपने ओपने को खूलाने के लिए जूला जुलाने के लिए जूलाइक喧ून का फूल बड़ी गोदी में ड है इस में तो मुझे तुमित फेल्कुल भी बै Tulis नहीं करना है और तुम्हारे मूह नहीं लगना है फाल तु लोगों के कौन मूह लगेगा तो क्या मालूम कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो